हम और आप दिगंबर जैन आचार्य विरचित JAIN VYAKRAN कातन्त्र रूपमाला का अध्ययन कर रहे हैं और इस कातन्त्र रूपमाला के अध्ययन में पूर्वार्ध भाग तीन व्यंजनांत पुल्लिंग प्रकरण हमारा चल रहा है और व्यंजनांत पुल्लिंग प्रकरण में सकारांत शब्द की व्याख्या आप और हम जान रहे हैं। अब कुछ विशेष शब्द हमारे बीच में आता है उखास्रस, और उखास्रस शब्द में अंत में अस है और अंत में अस होने पर सी विभक्ति के आने पर कुछ विशेषताएं इस शब्द में हैं। कहते हैं उखास्रस शब्दस्य तु भेदाः, उखास्रस शब्द में भेद है। वैसे तो नियमानुसार यहाँ पर अंत संतोष च धातु सौ सूत्र के माध्यम से सी विभक्ति के होने पर दीर्घ की प्राप्ति है, परंतु कुछ नया कार्य करना है तो अगला सूत्र हमारे बीच में आता है सृषि ध्वसोश्च। स्रस धातु और ध्वस धातु, ये दोनों धातुओं से जब शब्द बन जाते हैं तो उखास्रत और उखा ध्वस, माने ध्वस धातु किसी और उपपद रहेगी, तो यहाँ पर उखा से स्रस धातु थी, जो स्रंस धातु आप लोगों ने सीखी होगी, ऐसी स्रंस धातु से शब्द बन गया उखास्रस। और इस उखास्रस शब्द से सी विभक्ति के आने पर सूत्र आता है सृषिध्वसोश्च। सृषि ध्वसोर लिंगयोः अंतस्य दो भवति विरामे व्यंजनादौ च। दो शर्तें यह सूत्र कहता है कि सृषि माने स्रस स्वतंत्र रूप से हो या किसी के साथ हो, ऐसे ही ध्वस शब्द स्वतंत्र हो या किसी के साथ हो, तो वहां पर विराम अथवा व्यंजन के होने पर जो इन शब्दों का अंत सकार है उसके स्थान पर दा आदेश होता है। अब विचार ये करना है हमको, सूत्र कहता है विराम और व्यंजन के होने पर। अब सी विभक्ति लेकर आए हैं, अगर इसको रखकर काम करते हैं तो हमें व्यंजन तो मिल जाएगा लेकिन विराम नहीं मिलेगा। इसलिए सर्वप्रथम व्यंजनाच्च सूत्र के माध्यम से सी विभक्ति का लोप करेंगे। अब हमें विराम मिलेगा। सूत्र लगेगा सृषि ध्व सोश्च, और इस सूत्र के माध्यम से जो सा है उसके स्थान पर दा आदेश हो जाएगा, और दा आदेश होने के बाद में बा विरामे सूत्र लगाएंगे तो उखास्रत उखास्रत ये दो रूप हमारे बन जाते हैं। अब औ आदि विभक्तियां आती हैं तो औ आदि विभक्तियों के आने पर तो प्राय करके व्यंजन मत्स्वरम परवर्णम नयेत के माध्यम से शब्दों को जोड़ दिया जाता है, परंतु यहाँ पर कुछ विशेष कार्य करने जा रहे हैं। घुट स्वरे नु, घुट माने पंचादौ घुट, जो सी विभक्ति तो ऊपर उसकी व्यवस्था बन गई ब्राह्म और व्यंजन के अंतर्गत उसका लोप होकर दा हो गया है। अब यहाँ पर अगला सूत्र आता है घुट स्वरे नु, पंचादौ घुट औ जस अम औ, ये चार शेष विभक्तियां और बची हैं और इनके होने पर शब्द वही है सृषि ध्वसोर लिंगयोर नुरागमो भवति घुट स्वरे परे। सरस और ध्वस के लिंग के लिए नु का आगम होता है स्वर वाली घुट स्वर परे रहने पर, अर्थात घुट विभक्ति जिनमें स्वर हो उसके होने पर नु का आगम होता है, और नु के आगम में से ना बचता है, और नु का आगम जहां किया जाता है वह अंत स्वर के बाद में होता है। तृतीयादौ तु परादि उदनुबंधात, तृतीयादि विभक्ति हो तो पर के आदि में होता है, और तृतीयादि विभक्ति के पहले हो तो अंतिम स्वर के बाद होता है। ऐसा पूर्व सूत्रों का नियम आप लोगों को स्मरण होगा।
तो यहाँ पर सा से पूर्व नू का आगम करके उखा श्रंस धन औ। अब यहाँ पर मनोरनुस्वारो धुटी सूत्र के माध्यम से जो नू का आगम किया है उस नू के आगम को अनुस्वार कर दिया जाएगा और व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयत लगाएंगे तो बनेगा उखास्रंसौ। बहुवचन में जस विभक्ति के आने पर भी घुट स्वर वाली विभक्ति है, अतः घुट स्वरे नु सूत्र से नु का आगम, मनोरनुस्वारो धुटी सूत्र से अनुस्वार और व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत और रेप शोर विसर्जनीय, तो शब्द बन जाएगा उखास्रंसः। संबोधने भी तत्वत, संबोधन में भी वही कार्य होगा। हे हे उखा स्रत, हे उखा स्रद, हे उखास्रंसौ, हे उखास्रंसः। अम विभक्ति के आने पर घुट स्वर वाली विभक्ति है, अतः नुटका नु का आगम और मनोरनुस्वारो धुटी व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत उखास्रंसम। औ विभक्ति के आने में ये भी घुट वाली विभक्ति है, तो घुट स्वरे नु से नु का आगम होकर उखास्रंसौ। सस विभक्ति के आने पर, अब ये सस विभक्ति है, ये अघुट स्वर वाली विभक्ति है, अब ये घुट वाली नहीं रही, अघुट स्वर वाली विभक्ति है, तो यहाँ पर नु का आगम नहीं होगा। व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयत लगाएंगे तो शब्द जुड़ता चला जाएगा, तो बनेगा उखा स्रसा। टा विभक्ति के आने पर उखा स्रसा। अब भ्याम विभक्ति आई है, भ्याम विभक्ति के आने पर पुनः सूत्र हमारे बीच में ऊपर वाला है ये सृषि ध्वसोश्च, क्योंकि ये सूत्र कहता है विराम और व्यंजन के होने पर, तो यहाँ पर जो भ्याम विभक्ति है वो व्यंजन वाली विभक्ति है, और व्यंजन वाली विभक्ति होने के कारण सा के स्थान पर दा आदेश हो जाएगा, और सा के स्थान पर दा आदेश होने पर शब्द बनेगा उखास्रद भ्याम।
भिस विभक्ति के आने पर सिरसी ध्वसोश्च सूत्र से सा के स्थान पर दा आदेश होकर रेप शोर विसर्जनिया से विसर्ग आदेश होकर उखाश्रद भी प्रयोग सिद्ध होता है। चतुर्थी विभक्ति में गे विभक्ति के आने पर व्यंजन मत्सरम परवर्णम नहेर लगाकर उखा सिरसे, फिर उखा श्रद्भ्याम, उखा श्रद्भ्याः। गस विभक्ति, घसी विभक्ति के आने पर अस बचेगा उखा सिरसाह, फिर उखा श्रद्भ्याम, उखा श्रद्भ्याः। सस विभक्ति के आने पर भी उखा सिरसाह, ओस विभक्ति के आने पर उखा सिरसो, आम विभक्ति के आने पर उखा सिरसाम, और फिर ओस विभक्ति के आने पर उखा सिरसो, गी विभक्ति के आने पर उखा सिरसी, ओस विभक्ति के आने पर उखा सिरसो, और सुप विभक्ति के आने पर, क्योंकि ये व्यंजन वाली विभक्ति है और व्यंजन वाली विभक्ति के आने पर सृषि ध्वसोश्च सूत्र के माध्यम से सकार के स्थान पर दकार आदेश हो जाएगा और अघोषेश वसीटाम प्रथमाः सूत्र के माध्यम से दा के स्थान पर ता आदेश होकर शब्द बन जाएगा उखास्रत सुहु। इसी प्रकार से पर्णध्वस, अब ये पर्णध्वस भी पूर्व की तरह ही शब्द हमारे बीच में है और इस शब्द में भी सिरसी ध्वसोश्च सूत्र के माध्यम से शकार के स्थान पर दकार आदेश हो जाएगा। वा विरामे लगाएंगे तो दा और ता हो जाएगा, शब्द बनेगा उखास्रत पर्णध्वस पर्णध्वत। अब उसके बाद में औ आदि विभक्तियों के आने पर घुट स्वरे नु से नु का आगम और मनोरनुस्वार धुटी और व्यंजन स्वरम परवर्णम नयेत के माध्यम से पर्णध्वंसौ पर्णध्वंसः रेप स्वर विसर्जनिया। फिर संबोधन में भी हे पर्णध्वत, हे पर्णध्वद, हे पर्णध्वसौ, हे पर्णध्वंसौ, हे पर्णध्वंसः। अम विभक्ति के आने पर पर्णध्वंसम, पर्णध्वंसौ। अब सस विभक्ति बिना घुट वाली है, इसलिए केवल व्यंजन मत्सरम परवर्णम नये से जुड़ जाएगा पर्णध्वसः। ता विभक्ति के आने पर पर्णध्वसा, भ्याम विभक्ति के आने पर शीर्षी ध्वसोश्च सूत्र के माध्यम से सकार के स्थान पर दकार आदेश हो जाएगा तो बनेगा पर्णध्वत, पर्णध्वत भ्याम, पर्णध्वत भी रेप शोर विसर्जनिया। चतुर्थी विभक्ति में गे विभक्ति के आने पर पर्णध्वंस, पर्णध्वसे, पर्णध्वद्भ्याम, पर्णध्वद्भ्यः, पर्णध्वसः, पर्णध्वद्भ्याम, पर्णध्वद्भ्यः, पर्णध्वसः, पर्णध्वसोः, पर्णध्वसाम, पर्णध्वसी, पर्णध्वसोः। और सुप विभक्ति के आने पर शीर्षी ध्वस सूत्र के माध्यम से सा के स्थान पर दा आदेश होकर अघोषेश वसीटाम प्रथमा या अघोषे प्रथमा, अघोषे प्रथमा सूत्र से दा के स्थान पर ता आदेश होकर शब्द बन जाएगा पर्णध्वत सुहु, इस प्रकार से ये शब्द जो हमारे बीच में आए हैं, सिरसी ध्वसोश्च, इस सूत्र के माध्यम से इन दोनों शब्दों में ही, अन्य कोई शब्द नहीं, केवल इन दो शब्दों में ही सा के स्थान पर दा आदेश होता है व्यंजन और विराम के होने पर। तो सी विभक्ति में व्यंजनाच्य सूत्र से सी का लोप करेंगे तो विराम मिलेगा, और भ्याम भेस भ्याम भ्यस भ्याम भ्यस और सुप विभक्तियों में व्यंजन मिलेगा। तो व्यंजन के मिलने पर जो उखास्रस और पर्णध्वस शब्द का सकार है उसके स्थान पर दा आदेश हो जाएगा। तो उखास्रदभ्याम पर्णध्वद्भ्याम। और सुप विभक्ति में सामने अघोष वर्ण है तो अघोषे प्रथमा से दा के स्थान पर ता हो जाएगा। पहले सा को दा होगा, फिर दा को ता होकर पर्णध्वत सु उखास्रत सु, ये प्रयोगों की सिद्धि होती है। अब विशेष शब्द हमारे बीच में है अदस शब्द से तु भेदा। ये अदस शब्द जो हमारे बीच में आ रहा है इसमें कुछ विशेषता है, और हो सकता है कि ये सिरसी ध्वसोस्य और घुटस्वरे नु, इन दोनों शब्दों की पुनरावृत्ति भी हो सकती है। लेकिन अब हमारे बीच में शब्द आएगा अदस, और अदस शब्द ये सर्वनाम संज्ञक शब्द है, और सर्वनाम संज्ञक शब्द है और तैदादियों के अंतर्गत आता है। तो तैदादियों के अंतर्गत आने से तैदादी नाम विभक्तौ आदि सूत्र के माध्यम से इस अंत में जो सकार है उस सकार के स्थान पर आकार आदेश होता है, और आकार आदेश होने के बाद में आकारे लोपम सूत्र लगाएंगे तो जो सा के स्थान पर आकार आदेश किया है उसको लोप होकर अद धन सी। अब मूल सब अपने पास में अदस सकारांत रहने के बाद भी अब अद बचेगा, और अद के बाद हम प्रक्रिया करते चले जाएंगे तो पहला सूत्र हमारा को प्राप्त होता है सौसाह, 322 नंबर का सूत्र।
सौ सह, यह सूत्र कहता है तैदादी नाम दकार सौ सकारो भवती सौ परे, अर्थात तैद आदि शब्दों के दकार के स्थान पर सकार आदेश होता है सी विभक्ति के पड़े रहने पर। तो अभी जो अध का दा था उस अध के दा को सा आदेश कर देंगे। अब हमारी स्थिति हो गई अस धन सा। इतनी स्थिति हो जाने के बाद फिर अगला सूत्र हमें प्राप्त होता है सा वौ सी लोपश्च। सा वौ सी लोपश्च 323 नंबर का सूत्र हमें प्राप्त होता है। और वह सूत्र कहता है अदसो अंतस्य और भवती सौ परे सी लोपश्च। यह सूत्र दो कार्य कर रहा है। मूल में अदस शब्द है और अदस शब्द के अंत के स्थान पर औ आदेश कर रहा है, अर्थात जो हमने सौ सह सूत्र से दा को सा आदेश कर दिया, उस सा में रहने वाला जो आकार है उस आकार के स्थान पर औ आदेश होगा और सी लोपश्च, और सी का लोप हो जाएगा।
साढ़े पाँच आठ रुपये
और सी का लोप होने पर शब्द बन जाएगा असौ।
अब जा नहीं
अब असौ बनने के बाद में
गोड़ा लिया कहाँ है?
अगली विभक्ति हमारे बीच में आती है,
दस की गोल लो।
अगली विभक्ति हमारे बीच में आती है औ। औ विभक्ति के आने पर सर्वप्रथम तैदादी नाम विभक्तौ सूत्र के माध्यम से सा के स्थान पर आकार आदेश करेंगे और आकार आदेश करने के बाद में आकारे लोपम सूत्र के माध्यम से आकार का लोप किया जाएगा। अब इस अदस शब्द को रूप चलाने के पूर्व एक विशेष चीज आपको ध्यान रखना है। सर्वप्रथम पहले जो सर्वनाम संज्ञक कार्य जो होता है वो पूर्व में ही कर लेना, बाद में जो सूत्र आते जाए तो उनका काम करना है। चार सूत्रों को लगाकर पहले काम कर लेना, जैसे सबसे पहले तैदादी नाम विभक्तौ, इस सूत्र से आकार आदेश करना है। आकारे लोपम से आकार का लोप करना है। अब हमारी स्थिति है अद धन औ। ध्यान रखना, दा को सानी करना वो तो सी के स्थान पर ही होता था।
सी विभक्ति के होने पर ही ता को सा होता था, यहाँ नहीं। अब यहाँ पर एक सूत्र और लगा दीजिए, ओकारे औ औकारे च। आकार के बाद में औ के होने पर, ओ के होने पर औ रूप आदेश होता है पूर्व को और पर का लोप हो जाता है। तो अदौ इतना बनाने के बाद या अन्य जो भी विभक्तियां आएंगी उसको इतना काम करने के बाद फिर अगला सूत्र हमें प्राप्त होता है अदसह पदे माह। अब ये काम करने के बाद में हमें दूसरे काम ना करना पड़े तो ये 324 और 325 नंबर का सूत्र हमें सबसे बाद में लगाना है और सबसे बाद में लगाएंगे तभी हम इन शब्दों को सिद्ध कर सकते हैं, अन्यथा हमने 324 नंबर का सूत्र अदसा पदे माह, 325 नंबर का सूत्र उत्तम मात और 326 नंबर का सूत्र एद बहुत्वे त्वि। अगर इन तीनों सूत्रों का प्रयोग पहले कर लिया तो कभी भी आप शब्द की सिद्धि नहीं कर सकते हैं। तो आपने यहाँ पर ओकारे औ औकारे च लगाया। अब हमारी स्थिति हो गई है अदौ। अब अदौ बनने के बाद में सूत्र पढ़ना अदसह पदे माँ। अदसा पदे माँ कहता है अदस शब्द में जो बना हुआ शब्द है उसके दा के स्थान पर माँ आदेश होता है। विभक्त विभक्ति के होने पर, यद्यपि विभक्ति के होने पर हमने विभक्ति को जोड़ दिया है, उसका कार्य कर दिया है, तो दा के स्थान पर माँ आदेश हो गया। माँ आदेश हो गया तो शब्द बन गया हमारा अभी अमऊ। अमऊ क्योंकि अदौ पहले ही बन गया था, तो दा के स्थान पर माँ आदेश हो गया तो शब्द बन गया अमऊ। फिर सूत्र लगता है उत्तम मात। अब इस सूत्र का थोड़ा अर्थ अच्छे से समझ लीजिएगा। इस सूत्र का अर्थ है अदसो मात परो वर्ण मात्र से उत्तम भवती आंतरतम्यात, समीपता होने से, आंतरतम्यात माने समीपता होने से। अदस शब्द को जहां आपने दा के स्थान पर मां आदेश कर दिया है, उस मां से परे वर्ण मात्र को, ध्यान रखना ये सूत्र यहां नहीं आगे भी काम में आएगा। वर्ण मात्र के स्थान पर उ आदेश होता है। अब आदेश तो ह्रस्व उ के लिए किया जा रहा है, लेकिन आपको इतना विवेक अपनी ओर से लगाना है।
कि जो माँ के बाद में जो वर्ण है, वह वर्ण यदि ह्रस्व स्वर है तो आपको ह्रस्व उकार आदेश करना है, और यदि दीर्घ स्वर है तो आपको दीर्घ उकार आदेश करना है। यहाँ पर अदौ अमौ, यहाँ पर अदौ फिर अमौ, ये जो व्यवस्था आपके बीच में थी ये दीर्घ औ है। नित्यम संध्यक्षराणि दीर्घाणि, संध्यक्षर हमेशा नित्य ही दीर्घ होते हैं, तो यहाँ पर दीर्घ को मानते हुए आपको दीर्घ उकारांत आदेश करना है औ के स्थान पर। ह्रस्व होता हो तो ह्रस्व और दीर्घ होता हो तो दीर्घ करना है, ये आपको अपने आप समझ लेना है। सूत्र तो कह रहा है कि मकार के बाद वर्ण मात्र को उकार आदेश होता है, तो ये केवल ह्रस्व उकार करना कर रहा कह रहा है, लेकिन हमें आगे पूर्व पर कार्य को समझते हुए यहाँ पर दीर्घ के बाद में दीर्घ आदेश करके प्रयोग बन जाएगा अमू। अब हमारी जस विभक्ति आएगी, उस जस विभक्ति की चर्चा हम अगले सत्र में आपके बीच में करेंगे। अभी हमने केवल प्रथमा विभक्ति में एक वचन में आपके बीच में सी विभक्ति के लाने पर असौ बनाया है। तैदादि नाम विभक्तौ अकारे लोपम और सावौ सौ सह और सावौ सी लोपश्च, माने इन चार सूत्रों को लगाकर हमने बनाया असौ। और उसके बाद में तैदादि नाम विभक्तौ अकारे लोपम अदसा पदे महा और उत्तम मात, इन चार सूत्रों को लगाकर हमने बनाया अमु और ओकारे औ औकारे च। अब हम जस विभक्ति लेकर आएंगे तो जस विभक्तियों में ये अदसा पदे माँ उत्तम मात और एत बहुत्वे तुई, ये सभी सूत्रों की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन इसके पूर्व के जो काम हैं तदादि नाम विभक्त आदि, उन सूत्रों की सिद्धि हम अगले सत्र में आपके बीच में लेकर आएंगे। तब तक के लिए वंदना, जय जिनेंद्र, सबको यथायोग अभिवादन।